हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता चल ही चुका होगा, अगर नहीं पता चल पाया तो मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, महात्मा ज्योतिबा फुले रोहिलखंड विश्वविद्यालय बरेली की तरफ से शैक्षिक सन 2019-20 के लिए B A, B S C, B com और M A, M S C, M com के जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो रिलीज़ किए जा चुके हैं। और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सिंपल स्टेप्स में आप आसानी से बिना गलती किए हुए किस टाइप से आपने आप एग्ज़ाम फॉर्म को फिल कर सकते हैं। आपको अपने एग्ज़ाम फॉर्म में किसी भी टाइप की कोई मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि आपको करेक्शन करने का मौका नहीं दिया गया। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना है और इस वेबसाइट की जो लिंक है वो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दी गई है, वहाँ से भी आप इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। जब आप इस वेबसाइट पर आ जाते हैं आपके सामने कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आना है और लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पर आपको मिल रहा है ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म, ठीक है। EX STUDENT जो कि रेगुलर कैटेगरी यानी कि जो कॉलेज में एडमिशन लेने के बाद पढ़ाई करते हैं और वो रेगुलर स्टूडेंट होते हैं, ठीक है। तो यदि उनकी बैक लग गई यानी कि वो फेल हो गए, अभी तक पास नहीं हो पाए हैं, ठीक है, तो उन स्टूडेंट को एक्स एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना है। वो स्टूडेंट भी हमारे साथ बने रहें, यहीं पर उन्हें फिल करना है। लेकिन जो प्राइवेट स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो प्राइवेट स्टूडेंट के लिए यहाँ पर कुछ भी नहीं, प्राइवेट स्टूडेंट के जो फॉर्म है वो बाद में आएंगे, सभी स्टूडेंट को बाद में फिल करना होगा। लेकिन जो रेगुलर स्टूडेंट है और रेगुलर में यदि आपकी बैक लग गई थी यानी कि आप फेल हो गए थे तो आपको एक्सेस एग्जाम फॉर्म फिल करना होता है, तो वो स्टूडेंट भी इसी एग्जाम फॉर्म को यहाँ से फिल करेंगे, ठीक है। तो हमें ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म यहाँ पर क्लिक करना होता है। उसके बाद आपके सामने कुछ इस टाइप से ये पेज आ जाता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो न्यू वाला ऑप्शन आपके सामने आ रहा है online main and odd semester system professional courses, ठीक है। फर्स्ट वाले पर हमें क्लिक कर देना होता है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं यदि आप इस वेबसाइट को मोबाइल में एक्सेस करते हैं तब आपके सामने कुछ इस टाइप से इंटरफेस आएगा और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये जो थ्री लाइन्स यहाँ पर आपको मिल रही हैं ये वाली, ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्लिक करना होता है, ठीक। ये थ्री लाइन्स दो बार होती हैं, ठीक है, लेकिन हमें नीचे वाली पर क्लिक करना है, ठीक है, जो नीचे की साइड में थ्री लाइन्स है, ठीक है, यहाँ पर हमें क्लिक करना होता है। उसके बाद फिर न्यू फॉर्म पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद UG PG regular forms, ठीक है, यहाँ पर एक बार क्लिक कर देंगे। यदि आप इस वेबसाइट को लैपटॉप, पीसी या डेस्कटॉप पर ओपन करते हैं तब अभी मैं जैसे मैंने यहाँ पर आपको बताया था ये वाले जो ऑप्शन है, ठीक है, जब आप क्लिक करते हैं थ्री लाइन्स पर ये सारे ऑप्शंस हैं लैपटॉप में यहाँ पर शो होंगे, ठीक है। इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। मोबाइल में इस टाइप से यहाँ क्लिक करने पर शो होते हैं, लेकिन लैपटॉप में ये डायरेक्टली यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ पर अभी मैंने आपको बताया था फिल न्यू फॉर्म पर क्लिक करने के बाद UG PG regular form से क्लिक करना होता है। चलिए हमने क्लिक कर दिया। उसके बाद एग्जाम टाइप में आपको सिलेक्ट करना है, आपको कौन सा एग्जाम फॉर्म फिल करना है। फिलहाल मैं एक बार जल्दी से यहाँ पर बता देता हूँ, आप मेरे साथ बने रहिएगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है, बट अगर आप पूरी देखेंगे तो निश्चित रूप से आपको कोई भी किसी भी टाइप की प्रॉब्लम नहीं आएगी और आप आसानी से अपने एग्जाम फॉर्म को फिल कर पाएंगे। जो स्टूडेंट पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के हैं like as M A, M S C और एम कॉम, यदि वो फेल हो गए थे और अभी तक पास नहीं हो पाए, ठीक है, चाहे आप किसी भी रीजन की वजह से फेल हुए, इसके लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन यदि आप फेल हो गए थे और पास अभी तक नहीं हो पाए तो आप EX STUDENT की कैटेगरी में पहुँच जाते हैं पीजी में, ठीक है। तो आपको पीजी ईयरली EX STUDENT वाला ऑप्शन चूज़ करना है। यदि आप पीजी के स्टूडेंट हैं, फेल नहीं हुए थे, पास हैं आराम से, या फिर फेल होने के बाद भी इंप्रूवमेंट आने के बाद आप पास हो गए हैं और अब आप पास हैं, ठीक है, पास वाली कैटेगरी में, तो पास वाले स्टूडेंट को पीजी वाले में PG yearly regular MA MSc और एमकॉम के लिए है ये, ठीक है। उसके बाद ये वाला सेकंड वाला ऑप्शन चूज़ करना है। जो स्टूडेंट अंडर ग्रेजुएट यानी कि B A B S C B com के स्टूडेंट हैं और यदि वो फेल हो गए थे, फेल होने के बाद इंप्रूवमेंट के बाद भी पास नहीं हो पाए थे और अभी तक फेल है, ठीक है, मान लीजिए आप अभी तक फेल ही हैं, तो फेल वाले स्टूडेंट को पता ही होता है EX student form fill करना होता है। तो EX student वाले फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ से आप देख सकते हैं अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में B A B S C B com के लिए फेल वाले यानी कि EX student के लिए ये वाला ऑप्शन है, यूजी ईयरली EX student, ठीक है, इस ऑप्शन को चूज़ करना यदि आप पास हैं यूजी कोर्सेज में B A B S C B com में पास हैं, या फिर फेल होने के बाद भी पास हो गए हैं अब, यानी कि अब आप प्रेजेंट टाइम में पास हैं, तो पास वाले रेगुलर स्टूडेंट को यहाँ से ये वाला फॉर्म फिल करना होता है, यूजी ईयरली रेगुलर, ठीक है। फिलहाल हमें यहाँ से पास वाला फॉर्म फिल करना है और वो जो फॉर्म है बीए का, यानी कि बीए बीएससी बीकॉम तीनों के लिए यही क्लिक करना है, लास्ट वाला ईजी ईयरली रेगुलर क्लिक कर दिया। उसके बाद कोर्स सेलेक्ट करना होता है, ठीक है। जिस टाइप से आप एग्जाम टाइप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, आपके ये जो कोर्स हैं उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर शो होंगे, ठीक है। हमने यूजी के कोर्सेज सेलेक्ट किए हैं तो यहाँ पर यूजी के ही कोर्सेज आ रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी हम यहाँ पर बीए सेकेंड ईयर का फॉर्म फिल करने जा रहे हैं, तो हम यहाँ पर बीए सेकेंड ईयर सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर फिलहाल सारे कोर्सेज आ रहे हैं, B A B S C B com. आपको जो फॉर्म फिल करना है यहाँ से चूज़ कर लीजिए, मैंने चूज़ कर लिया। उसके बाद हमें क्या करना होता है, आप देख सकते हैं सर्च इन किस टाइप से आपको अपना फॉर्म सर्च करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, रोल नंबर और इनरोलमेंट नंबर, ठीक है। जो स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में है, किसी भी कोर्स के फर्स्ट ईयर में, उन्हें केवल एक ही ऑप्शन मिलेगा। चलिए मैं यहाँ पर यहाँ से फर्स्ट ईयर का ऑप्शन दिखा देता हूँ। अगर आप फर्स्ट ईयर पर क्लिक करते हैं, चाहे बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम हो, कोई भी कोर्स हो, यदि आप फर्स्ट ईयर पर क्लिक करते हैं तब आप देख सकते हैं सर्च इन में, ठीक है, यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर मांग रहा है और इस पर क्लिक भी नहीं हो रहा, केवल एक ही ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है। तो यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर में फर्स्ट ईयर वालों को कौन सा और यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करना है, ध्यान से एक बार सुन लीजिएगा, ठीक है। मई या जून के टाइम आपने रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर अपना ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म फिल किया था, उसमें आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर दिया गया था। जो स्टूडेंट यूजी कोर्सेज के हैं उनका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है वो कुछ इस टाइप से उन्हें मिला होगा, यू जी जीरो वन टू, इस टाइप से जो भी आपका था, ठीक है। जो स्टूडेंट पीजी कोर्सेज के हैं उनका रजिस्ट्रेशन नंबर जो है वो उन्हें कुछ इस टाइप से मिला होगा। पीजी कोर्सेज वालों को उनके रजिस्ट्रेशन नंबर में पीजी जीरो वन टू फाइव इस टाइप से कुछ भी हो सकता है, लेकिन शुरू में उनका पीजी ही लिखा हुआ मिल जाता है, ठीक है। तो वो रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर आपको फिल करना है, जो कि आपने यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म फिल किया था। लेकिन जो स्टूडेंट सेकेंड ईयर या फाइनल ईयर फिर थर्ड ईयर के हैं, तो मैं यहाँ से सेकेंड ईयर चूज़ करूँगा। मुझे यहाँ पर दो ऑप्शन मिल रहे हैं, ठीक है। मैं चाहूँ तो रोल नंबर के माध्यम से अपना फॉर्म सर्च कर सकता हूँ या फिर इनरोलमेंट नंबर के माध्यम से अपना जो फॉर्म है उसे सर्च कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ से रोल नंबर के माध्यम से फॉर्म सर्च कर रहा हूँ। रोल नंबर कौन सा डालना है यहाँ पर आपको, आपने प्रीवियस क्लास का, जिस क्लास को पास करके अभी आप आए हैं दो हज़ार उन्नीस में, जिस क्लास के आपने एग्जाम दिए हैं, ठीक है। मैं यहाँ पर जैसे कि बीए सेकंड ईयर का फॉर्म भर रहा हूँ तो मैंने बीए फर्स्ट ईयर के एग्जाम दिए होंगे, तो मुझे यहाँ पर अपना प्रीवियस क्लास का बीए फर्स्ट ईयर का जो रोल नंबर है उसे यहाँ पर लिख देना। चलिए मैं यहाँ पर बी ए फर्स्ट ईयर का रोल नंबर लिख देता हूँ, जो कि मैंने यहाँ पर लिख दिया। अपने फादर का नेम या फिर मदर का नेम जो भी आपका है वो बिल्कुल करेक्ट वाले यहाँ पर आपको फिल करना होता है। तो चलिए मैं यहाँ पर फादर नेम बिल्कुल करेक्ट करेक्ट स्पेलिंग के साथ फिल कर देता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना होता है, ठीक है, फादर नेम या फिर मदर नेम दोनों में से कोई सा नेम यहाँ पर फिल कर दीजिए। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड है इसे उठाकर जल्दी से इधर लिख दीजिए, ठीक है, इस वाले बॉक्स में। चलिए हम यहाँ पर इसे लिख देते हैं, क्या है कैप्चा कोड, फटाफट लिख दीजिए इस टाइप से। चलिए हमने लिख दिया है। उसके बाद आपको क्या करना होता है, ये जो सर्च का ऑप्शन है, ठीक है, ये वाला सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पर एक बार क्लिक कर दीजिए फटाक से जल्दी से। चलिए हमने क्लिक कर दिया। उसके बाद देख सकते हैं आपका जो फॉर्म है फाइनली ओपन हो चुका है, ठीक है। किसी के फॉर्म में कोई भी मिस्टेक है या कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। उसके बाद यहाँ पर आप एक बार टिक लगा दीजिए, जल्दी जल्दी से टिक लगा देते हैं। उसके बाद प्रोसीड टू रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ठीक है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होता है, यहाँ पर एक बार क्लिक कर दीजिए, देख सकते हैं। उसके बाद आपका जो फॉर्म है फाइनली ओपन हो चुका है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आप आराम से अपना फॉर्म ओपन कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद क्या करना होता है, जो स्टूडेंट किसी भी कोर्स के फर्स्ट ईयर में है, ठीक है, B A B S C B com के फर्स्ट ईयर में है, तो उन लोगों के लिए यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर में कुछ भी फिल नहीं करना है, इसे आपको ब्लैंक छोड़ देना है, इससे आपको कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपके पास इनरोलमेंट नंबर है ही नहीं। जिन स्टूडेंट के पास इनरोलमेंट नंबर है वो ऐसे स्टूडेंट होंगे या तो किसी कोर्स के सेकंड ईयर में होंगे, थर्ड ईयर या फाइनल ईयर में होंगे, ठीक है। तो ऐसे स्टूडेंट के पास उनकी मार्कशीट पर इंटरनेट से जो आप मार्कशीट डाउनलोड करते हैं वहाँ पर आपकी जो डिटेल्स होती है, name, father name, college name और रोल नंबर, वहीं पर आपको एक इनरोलमेंट नंबर मिलेगा। उस इनरोलमेंट नंबर को आप यहाँ पर लाकर फिल कर दीजिए। जो स्टूडेंट सेकंड ईयर के हैं, ठीक है, सभी को फिल नहीं करना क्योंकि फर्स्ट ईयर में अभी आपको इनरोलमेंट नंबर मिला नहीं है। जिन स्टूडेंट ने यहाँ पर सेकेंड ईयर कंप्लीट करना है, ठीक है, या फिर फाइनल ईयर कंप्लीट करना है, उनके पास यहाँ पर ये इनका इनरोलमेंट नंबर होता है। यदि आप किसी भी कोर्स के पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज में, ठीक है, like as M A, M S C, M com, और आपने अंडर ग्रेजुएट कोर्स भी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से कंप्लीट किया है, तब भी आपके पास इनरोलमेंट नंबर आपकी अंडर ग्रेजुएट यानी कि B A, B S C और बी कॉम वाली मार्कशीट पर होगा, उसे आप यहाँ पर फिल कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, कुछ जो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ चीज़ें यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर फिल की हुई आ रही हैं, ठीक है, इनसे आपको कुछ लेना देना नहीं है। फिलहाल जिन चीज़ों को फिल करना है उसे यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करना है। मैं यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेता हूँ। कैटेगरी में आपको अपने अकॉर्डिंग कैटेगरी सेलेक्ट करना है। सब कैटेगरी में जो आपकी सब कैटेगरी हो उसे सेलेक्ट कर लेना, अन्यथा यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल पर क्लिक कर देना यदि आप किसी भी सब कैटेगरी से बिलोंग नहीं करते हैं तब। डोमिसाइल स्टेट्स में जिस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, यानी कि जिस स्टेट में आप रहते हैं, आपका जो राज्य है उसे सेलेक्ट कर लेना है। मैं उत्तर प्रदेश में रहता हूँ तो मैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद रिलीजन जो है आपका उसे सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद आपका जो करंट एड्रेस है उसे यहाँ पर प्रोवाइड कराइए और जो परमानेंट एड्रेस है उसे यहाँ पर लिख दीजिए। यदि दोनों एड्रेस सेम है तो दोनों जगह एक ही एड्रेस आपको लिख देना है, ठीक है, सेम एड्रेस लिख देना है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद क्या करना होता है, यहाँ से आपको अपना मीडियम सेलेक्ट करना होता है, हिंदी या इंग्लिश में से हिंदी सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपका जो आधार नंबर है उसे लिख दीजिए, करेक्ट वाला लिखना आधार नंबर, ठीक है, बिल्कुल कोई मिस्टेक नहीं करना है, ठीक है। और मोबाइल नंबर यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट वाला लिखना है। इसी टाइप से जो ईमेल आईडी होती है उसे भी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट वाली ईमेल आईडी लिख देना हूँ।
और एक चीज़ का आपको खास ध्यान रखना, किसी भी टाइप की यदि कोई मिस्टेक हो जाती है तो आप इस फॉर्म को खुद से करेक्शन नहीं कर सकते हैं, या तो आपको कॉलेज का चक्कर लगाना पड़ेगा या फिर यूनिवर्सिटी का चक्कर मारना पड़ेगा। तो ऐसे में आप बहुत ही सावधानी बरतें एग्ज़ाम फॉर्म फिल करते टाइम, ठीक है। आप वीडियो को थोड़ा सा आराम से देख लीजिएगा, फिर भी यदि कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो वीडियो को दोबारा से एक बार ट्राई कीजिएगा देखने का, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप समझ जाएंगे अच्छी तरीके से। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं सब्जेक्ट ये जो लिखे हुआ आ रहा है, ठीक है, ये सारा कॉलेज नेम, कोर्स नेम ये ऑलरेडी आपको फिल किया हुआ मिल जाएगा। उसके बाद आपका जो कोर्स है, कोर्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको अपने सब्जेक्ट मिलेंगे, ठीक है। बीए में जिस टाइप से चार कोर्सेज होते हैं, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में चार कोर्सेज होते हैं, तो यहाँ पर चार सब्जेक्ट आ रहे हैं। और यदि आप बीएससी में होंगे तो वहाँ पर आपको तीन सब्जेक्ट ही मिलेंगे, तो उसी टाइप से यहाँ पर तीन सब्जेक्ट आपको चूज़ करना होते हैं। मैं फटाक से यहाँ से सब्जेक्ट चूज़ कर लेता हूँ। जो जो सब्जेक्ट आपको लेना होते हैं इस टाइप से यहाँ पर आपको क्लिक करना होता है सब्जेक्ट पर, ठीक है। और उसके बाद ये जो सब्जेक्ट का ऑप्शन है ये ओपन हो जाता है और यहाँ से फटाक से आप अपने चारों सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लीजिए। आपके कोर्स में जितने सब्जेक्ट हैं उतने आपको सिलेक्ट करना होता है। जैसा कि आपको पता ही होता है एनवायरमेंटल साइंस का जो यहाँ पर पेपर होता है, जो कि ऑब्जेक्टिव पेपर सभी को देना पड़ता है, ठीक है। वो किसी भी कोर्स में एक बार आपको देना ही देना होता है, चाहे आप फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर या फाइनल ईयर में आप दे सकते हैं, ठीक है। यदि आप यहाँ पर देना चाहते हैं और पहले क्लियर नहीं था आपका, ठीक है, तो उसे आप यहाँ पर टिक लगा दीजिए, ठीक है। यहाँ पर ये वाला देख सकते हैं आप, इस पर टिक लगा दीजिए यदि आपका क्लियर नहीं है एनवायरनमेंट का पेपर, ठीक है। उसके बाद क्या करना होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लास है ये आपका, ठीक है, बोर्ड जो कि ठीक आ रहा है, रोल नंबर भी ठीक आ रहा है, ईयर 2019, ठीक है। प्रीवियस क्लास का यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है उसे यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। प्रीवियस क्लास हमारा 2019 में कंप्लीट हुआ, ईयर 2019 आ रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मार्क्स ऑब्टेन्ड, पिछली कक्षा में आपको कितने मार्क्स प्राप्त हुए हैं, कितने नंबर आए हैं टोटल आपके पिछले कक्षा में, ठीक है, प्रीवियस क्लास में, उसे आपको मार्क्स ऑब्टेन्ड में फिल कर देना है। उसके बाद पिछली कक्षा का मार्कशीट का जो टोटल मार्क्स होता है, जैसे कि बीए में 400 नंबर की टोटल मार्कशीट होती है, इसी टाइप से बीएससी में 450 नंबरों की एक साल का टोटल मार्क्स होता है, ठीक है। तो मार्क्स मैक्सिमम मार्क्स में यहाँ पर आपको वो लिख देना है, 450 बीएससी वालों को, बीए वालों को 400 इस टाइप से लिख देना होता है, ठीक है। फिलहाल आप जो कोर्स कर रहे होते हैं ये आपके कोर्स के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका जो टोटल रिजल्ट होता है वो कितने मार्क्स होता है, वो आपको मैक्सिमम मार्क्स में यहाँ पर लिख देना होता है, ठीक। समझ गए होंगे उम्मीद करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको जब फॉर्म फिल करना है उससे पहले ही एक आपको अपना फ़ोटो रिसेंट पासपोर्ट साइज का और एक सिग्नेचर आपको ब्लैंक पेन से, ठीक है, ब्लैंक पेपर पर आपको करके रख लेना, उसे स्कैन कर लेना, ठीक है। स्कैन करने के लिए जो फाइल का साइज़ है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, allow file size less than twenty K B, ठीक है, यानी कि ट्वेंटी के बी से कम का ही यहाँ पर आपकी जो फाइल का साइज़ है वो होना चाहिए, तभी यहाँ पर अलाउ करेगा, अन्यथा आप यहाँ पर अपलोड नहीं कर पाएंगे, ठीक। यदि आपके फाइल का साइज़ ज़्यादा है तो आप उसे रिसाइज करके कम कर लीजिए और बीस के बी तक ही कर लीजिए।
उसके बाद क्या करना होता है, जहाँ से आपने स्कैन करके रख लिया होगा अपने लैपटॉप पीसी में, ठीक है, तो चूज़ फाइल पर हम क्लिक करेंगे। चूज़ फाइल पर क्लिक करने के बाद आपकी जो गैलरी होगी वो ओपन होकर आ जाएगी। यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए अपना फ़ोटो और इधर से सिलेक्ट कर लीजिए अपना सिग्नेचर। उसके बाद ये जो कैप्चा कोड है इसे यहाँ पर फटाक से फिल कर दीजिए, ठीक है। इस वाले बॉक्स में आपको फिल करना होता है, यहाँ पर ये जो कैप्चा कोड है ये जे फोर एक्स, ठीक है, ये आपको फिल कर देना। उसके बाद क्या करना है, सेव फॉर्म पर क्लिक करना। जैसे आप सेव फॉर्म पर क्लिक करेंगे आपके जो फॉर्म की फ़ीस होगी या तो फीस काटने के लिए आ जाएगी, जिन कोर्सेज में फ़ीस सबमिट होगी उनमें फ़ीस जमा करने के लिए आएगी, और जिन कोर्सेज में फ़ीस सबमिट करने के लिए नहीं होगी उनके लिए यहाँ पर पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए आ जाएगी आपके फॉर्म की, ठीक है। तो उस पीडीएफ फाइल को आप डाउनलोड कीजिए, उसे प्रिंट कीजिए और फटाक से अपने कॉलेज में सबमिट कर दीजिए। ये जो पीडीएफ फाइल होती है यानी कि फॉर्म का प्रिंट है, जो हार्ड कॉपी है उसे कॉलेज में सबमिट करना कंपलसरी होता है। यदि आपने ये फॉर्म कॉलेज में सबमिट नहीं किया तब आपका जो फॉर्म है वो यूनिवर्सिटी के लिए फॉरवर्ड नहीं हो पाएगा और आपका जो रोल नंबर है एग्ज़ाम के लिए वो जनरेट नहीं हो पाएगा। तो इस चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है। आपको इस फॉर्म को भरने के बाद इस फॉर्म का जो प्रिंट आउट है उसे ज़रूर कॉलेज में सबमिट कर दें, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आप अच्छी तरीके से सभी जानकारी समझ गए होंगे। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे एक लाइक जरूर करें, इसके साथ ही अपने फ्रेंड के साथ शेयर कर दें ताकि उन लोगों तक भी ये जानकारी पहुँच सके। और इसके साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो इसी तरह से जुड़ी और भी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। Thank you so much for watching this video.